हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios. तो आज हम photoshop में देखेंगे कि vanishing point इस ऑप्शन का यूज़ करके कैसे हम प्रोडक्ट मॉकअप कर सकते हैं और वो भी बहुत ही आसानी से। तो यहाँ पे मैंने एक बॉक्स का इमेज ओपन किया है, तो हम अलग-अलग टाइप के बॉक्सेस पे ये अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये मैंने इस ट्यूटोरियल के लिए ये वाला बॉक्स यहाँ पे लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे एक लेयर क्रिएट करता हूँ। लेयर क्रिएट करने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि हम देखेंगे आगे। तो मल्टीपल प्रोडक्ट्स या मल्टीपल designs हम ट्राई कर सकते हैं एक ही बॉक्स पे लेयर अगर हम क्रिएट करें तो। तो हमें सीधा जाना पड़ेगा फिल्टर vanishing point पे। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है क्रिएट प्लेन टूल। तो हमें प्लेन क्रिएट करना पड़ेगा vanishing point का। तो यहाँ पे बहुत ही केयरफुली आप ये क्रिएट कीजिएगा। देखिए one point click, second, third और ये फोर्थ। अगर आप ये सेटिस्फाइड नहीं हो तो इसको जूम करके आप अच्छी तरीके से कर सकते हो। ऐसे नहीं कि एक बार कर दिया तो हो गया। तो इसको आप चेंज भी कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। यहाँ पे दिक्कत तब आती है जब दोनों तरफ से आप प्लेन क्रिएट करते हो, तब हम इसको एडिट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ये एक साइड में प्लेन है तो इसको हम इजीली एडिट कर सकते हैं। और मुझे काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है। तो ये देखिए, ये वन साइड हमने क्रिएट कर दी मॉकअप की और ये प्लेन हमने क्रिएट कर दिया। अभी अगर हमें ये अपर साइड पे अगर चाहिए तो सिंपली हमें कंट्रोल प्रेस करके रखना पड़ेगा, या अगर आप मैक यूज़ कर रहे हैं तो कमांड प्रेस करके रखिएगा और ये यहाँ पे इसको खींचना पड़ेगा ऐसे कुछ इस तरह से। तो जैसा कि आप देख सकते हो थोड़ा सा यहाँ पे मैच नहीं हो रहे हैं पॉइंट्स, तो इसको वापस आप क्लिक करके मैच कर सकते हैं। और याद रखिएगा जितना आप अच्छी तरीके से पॉइंट्स मैच करोगे, प्लेन्स मैच करोगे, उतना रिजल्ट अच्छा आएगा। तो ये हो गया। उसके बाद अगर यहाँ पे मुझे चाहिए तो कंट्रोल प्रेस करके वापस या कमांड प्रेस करके यहाँ पे मैं नीचे ये ड्रैग करता हूँ। और जैसा कि मैंने बोला कि दोनों साइड पे अगर हैं तो ये देखिए यहाँ पे ये ठीक से एडिट नहीं होगा, तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें एडजस्ट करना पड़ेगा और इसको मैं थोड़ा सा और नीचे ले लेता हूँ, थोड़ा सा ये ज़्यादा ऊपर हो गया। ठीक है, ये ठीक ठाक लग रहा है, परफेक्ट नहीं है लेकिन ठीक ठाक लग रहा है। तो ये कुछ इस तरीके से हमने ये vanishing point अभी ये प्लेन क्रिएट किया। इसको अगर आप एडिट करना चाहो तो वापस एडिट कर सकते हो कुछ इस तरह से। तो ये मैं सेटिस्फाई हो गया हूँ इससे, तो इसको मैं ओके कर देता हूँ। ओके अगर आपने एक बार कर दिया तो ये प्लेन यहाँ पे रहेगा, भले आप इसको ये विंडो क्लोज हो जाए लेकिन वो प्लेन वहीं पे रहेगा। तो जो भी प्रोडक्ट मुझे चाहिए वो मैं यहाँ पे लूँगा। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी कुछ चीज़ें ओपन करके रखी हैं। तो सबसे पहले एक लोगो है, तो ये जैसा कि आप लोगो देख सकते हो टर्टल टेक करके, तो इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। और क्योंकि ये पीएनजी लोगो है तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल प्रेस करके इसके थंबनेल पे क्लिक करता हूँ, तो ये सिर्फ लोगो क्रिएट करे, सिलेक्ट करेगा।
और इसको कंट्रोल सी या कमांड सी कॉपी के लिए, और मैं वापस जाऊंगा यहाँ पे प्रोडक्ट और फिल्टर vanishing point में, ये ऑलरेडी यहाँ पे प्लेन दिखेगा हमें। और यहाँ पे हमें प्रेस करना है कंट्रोल we, जो हमने कॉपी किया था उसको पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we या कमांड we, तो ये पेस्ट हो जाएगा यहाँ पे और यहाँ पे ऐसे हो जाएगा। अगर आपको इसकी साइज़ वगैरह चेंज करनी हो तो सिंपली आप क्या कर सकते हो, इसको मैं छोड़ देता हूँ। इसकी साइज़ अगर आपको चेंज करनी है तो टी प्रेस कीजिएगा, टी फॉर ट्रांसफॉर्म, और इसको आप इजीली चेंज कर सकते हो। अगर आपको प्रोपोर्शन में करना है चेंज तो आपको शिफ्ट की प्रेस एंड होल्ड करके रखनी पड़ेगी, तो ये प्रोपोर्शन में होगा कुछ इस तरह से। अभी यहाँ पे मैं इसको मैच करने की कोशिश करता हूँ, देखिए यहाँ पे इसको लास्ट तक लेके आता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो कुछ इस तरह से ये दिखेगा। इसको और थोड़ा सा नीचे, इसको ओके कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह से ये प्रोडक्ट हमें दिखेगा। इसको थोड़ा सा और रियलिस्टिक अगर हमें करना है, इसको थोड़ा सा मैं अंडू करता हूँ, सेटिस्फाई नहीं हूँ तो वापस vanishing point में जाके कंट्रोल we, क्योंकि मुझे टेक्स्ट भी थोड़ा सा यहाँ पे कॉर्नर में चाहिए था कुछ इस तरह से, और टी प्रेस करके आप चेंज कर सकते हो। ये देखिए इसको मैं यहाँ पे ये थोड़ा सा ही करता हूँ यहाँ पे, और यहाँ से इसको खींच देता हूँ क्योंकि मुझे टेक्स्ट कॉर्नर पे चाहिए था। इसको ओके कर देता हूँ तो थोड़ा सा और रियलिस्टिक लगेगा। इसमें अगर आपको और, क्योंकि हमने लेयर क्रिएट किया है तो इसकी ब्लेंडिंग मोड भी हम चेंज कर सकते हैं। तो जैसे कि अगर मैंने यहाँ पे मल्टीप्लाई रखा तो देखिए ज़्यादा रियलिस्टिक लगेगा ये, नॉर्मल, और ये मल्टीप्लाई पे ज़्यादा यहाँ पे क्रीजिंग जो है वो ज़्यादा रियलिस्टिक दिख रही है। तो ये कुछ बहुत ही आसानी से हमने क्या किया, यहाँ पे क्रिएट किया। और क्योंकि हमने लेयर क्रिएट किया है तो सिंपली हम इसको ऑफ कर सकते हैं। न्यू लेयर क्रिएट कीजिएगा। सेकंड वापस मैंने यहाँ पे एक डिज़ाइन डाउनलोड किया है तो इसको भी मैं सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल ए या कमांड ए, कंट्रोल सी, वापस यहाँ पे जाइएगा, वापस फिल्टर, vanishing point, वापस पेस्ट, इसको यहाँ पे और बड़ा करना है, टी प्रेस करके हमें बड़ा करना है, टी शिफ्ट अगर आपने प्रेस किया तो थोड़ा सा ही प्रोपोर्शन में होगा। ये देखिए कुछ इस तरह से इसको यहाँ पे कंप्लीट कर देते हैं और इसको ओके। थोड़ा सा और रियलिस्टिक करने के लिए ब्लेंडिंग मोड देखिए, मल्टीप्लाई अगर मैं रखूँगा तो और थोड़ा सा ये रियलिस्टिक दिखेगा। ये देखिए ये हो गया। सिमिलरली अगर सपोज हमने कोई प्रोडक्ट का डिज़ाइन किया है तो इसको वापस न्यू लेयर क्रिएट करके प्रोडक्ट का डिज़ाइन मैंने यहाँ पे एक सैम्पल के लिए डाउनलोड किया है, तो इसको भी कंट्रोल ए कंट्रोल सी या कमांड ए कमांड सी, और यहाँ पे vanishing point में आके इसको वापस कंट्रोल we paste या कमांड we, और इसको वापस यहाँ पे और टी फॉर ट्रांसफॉर्म, इसको वापस आप अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हो डिज़ाइन।
और जितना ये हाई डेफिनेशन होगा उस उतना यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकता है, वो इमेज की क्वालिटी पे आपके डिपेंड करेगा। ये देखिए बहुत ही आसानी से हमने कर दिया। ओके, सिमिलरली इसको भी अगर हमें चाहिए तो मल्टीप्लाई। तो बहुत ही आसानी से हमने क्या किया, इसको मॉकअप क्रिएट किया, प्रोडक्ट का मॉकअप क्रिएट किया और गिफ्ट रैप का भी हमने क्रिएट करके देखा और एक लोगो का भी हमने क्रिएट करके देखा। तो यहाँ पे मैंने तो ये एक इस टाइप के बॉक्स पे मॉकअप करके देखा, आप अलग-अलग टाइप के बॉक्सेस पे टाइप ट्राई करके देख सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये वाला बॉक्स है, तो इस तरह के बॉक्स पे भी आप ट्राई करके देख सकते हो। बहुत ही आसानी से हो जाता है, लेकिन बहुत ही यूज़फुल है। अगर आपको क्लाइंट्स को वगैरह भेजना है करके, तो इससे क्लाइंट्स जल्दी फाइनल कर देते हैं डिज़ाइन जो भी, क्योंकि ये रियलिस्टिक लगता है इसीलिए। तो ज़रूर इस ऑप्शन का यूज़ कीजिएगा, बहुत ही ईजी है लेकिन बहुत ही यूज़फुल है। इस ऑप्शन का यूज़ करके देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you when I see you.